आप प्रोग्राम ना प्रायो जग छे नीलकंट पर्तंग होटल आतीदी कारेकरमा विश्ष्ट व्यक्तितों साथे आपनी बोला कत करा देशो आतीदी कारेकरमा अतियार सुधी बद्धा जानीता चहराओने आपनी समक्स लावेए आछे ने तेमनी साधे वातों करी शांत्रन्थ परन्तु आजे अतीधी कारेक्रम का एक विशेश छे नॉर्मली अतीधी कारेक्रम जी आरे शरूत हतो है तो है गेश्ट जोड़े चर्चा करवा माटे मारे नजर आम लावी बढ़ शे कारण के बेलकुल नाना आती थी छे आजे अमारी साथे छे सालोनी यानिकी गंगुबा मेरे दोनों अच्छे लगता है दोनों अच्छे लगता है सलोनी सलोनी के सलोनी को बहुत देखा है लोगों ने टीवी में किसी ने 14 इंच के टीवी में देखा है किसी ने 21 इंच के टीवी में देखा है किसी ने बड़े प्लाजमा टीवी में देखा है लेकिन सलोनी जी जो कि और दो दो ख़र पे क्या क्या मस्ति करते हो कुछ भी करती हो क्या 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 मस्ति कि कि को का कल मैं तो शौ में गई थी कुछ मस्ति तो की स्क्रिप्ट के साथ इतनी चोटी सलोनी इतनी चोटी सलोनी उसमें से भी इतना चोटा ससा दिमा क्योंकि हमारे बड़े दिमाग में भी बहुत सारी बाते याद नहीं रहती है तो सनोनी जी कैसे याद करते हैं सब डायलोग disorders को याद करती हूँ जिए मेरे मम्मी याद करती है ओके तो रियलसल कर Centers करवाती है मम्मी या फिर डारेक्टर करवाते है डिरेक्टर ने कर बाते हैं ममी मिझे स्क्रेप्ट याद कराती है उधर गुरुमर्ज होते है ओके तू फिर याद रे जाता है रीटेक नहीं आते है जैनों के यह बहुत अच्छी बात है उधर राव रीटेक अलाउट नहीं है एक टेक में होता है और अगर रिटेक लिया तो आउट तो सालोनी को कितनी बार इतने चांस मिले एक भी बार आउट नहीं हुई कभी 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 ऐसा हुआ है कि डायलोग बुल गए थी सालोनी एक बार हुआ है लेकिन मैंने संभाल लिया क्या हुआ था वो जरा बताएंगे डायलोग किया था मैं शकील पनी थी और एक डायलोग था पूरबी के पेमेंट के बारे में बताओ तो मैं भूल गई थी और मैंने बोला मुझे पार्टनर उससे पूछना था मुझे तो मैंने बोला आपके मन में जो भी आए वो बताओ ऐसे बोला था तो उसने पूछा पूरबी के पेमेंट के बारे मैं बताओ क्या अच्छा तो उसमें आपने संभाल लिया था साले साकिल जी ने भी संभाल लिया था सलोनी सलोनी इतना ज़्यादा सलोनी लोगों को हसाती है सलोनी को सबसे ज़्यादा हसी किसके डायलोग्स में किसके परफॉमंस में सुनने से आता है मुझे सब कहता है फिर भी सबसे पसंद दिदा फैवरेट कौन है भारती दिदी मज़ाता है अपसे जदा वो भी इतनी मस्तिक हो रहे हैं बहुत मस्तिक हैती है है ना उसने क्या मस्तिक गिया थे किसा सुनाएए ज़रा अटलब ऐसे नहीं कहती है खिल पगर आमरा कहशे अच्छा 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 सलोनी को कभी सेट पे डाट पढ़ है याद नहीं है याद है लेकिन बताना नहीं चाहते है आप नहीं है सच्छी नहीं है ओके फाइन सलोनी सलोनी पढ़ाई भी करती है क्या है किस स्टांडर्ड में पढ़ते हैं और कौन से स्कूल है आपका थाकुर्वध्या मंदर तो स्कूल में में मुझे वह बात करने है सरुनी जब आप पहली बार टीवी में आने के लिए ओडिशन देने गई होगी और किया था तिम्हे किसम och aktivit दिती क्या क्या दियाथा दिया है क्या था किया ध्यावखchnयों के या दिया था दिहलु besoin बहुत आपका ऑट चोटी थी है अभी बहुत बड़ी हो गई है कि है ना इसलिए याद नेहीं बहुत साल पूरा नहीं बात हैं यह उतंतों यह ठाक जो अच्छा गंगुबाइश का जब रोल करती है परीफॉर्म करते हैं तो बहुत बड़ी आवाज होती सहते हैं अभी तो देदेलें बोले यह क्योंकि कि हैना वह पर्फॉर्म वह पर्फॉर्म मुझे चाहिए सदोनी जी एक एक आप अच्छा गंगो बाय वाला डायलोग जो आपको पसंद याद है जली को अक्तेphones आगे, बुजी को राको उठे, झरी में outta describesा 이거 मेर याद में में जी श्टीच की कमी है, उसे दॉं के राको इत्य है क्योंун के Oके K डोप्ते नेगे इस इय वे नये फिल्म में देखते हैं कौन hero कौन पसंद आपको रितिक रोषन condition कən सी film कि सबसे यादा पसंद आई रितिक रोषन के तो बहुत सारी फिल्म आई न अ सबसे ज़्यादा पसंद कों सी कुर फिर्श प्रीश चाहेंगे कभी अगर कोई अची से स्क्रिप्ट जेता आपको वो सिखाएंगे मुझे अगरे टिकरेशन का क्याता तो दर्शक दिरो सालोनी साथे गणी बदी वातों कर विशे बरंदू समय थे वो शेक नानकड़ा विरामनो I love the pit pit patter of the raindrops I love the birds buzzing of the bee I love the pit pit patter of the raindrops I love the birds I love the birds I love the birds कोई छे नंबर वन नी साथे कोई छे संस नी साथे गुजरात न्यूज सत्यनी साथे कोई कि आपनों कारेकरम अती थी मां वाद के रहा है आपने सालोनी सादेगी सालोनी जी सेकंड में पढ़ते हैं आप कि सही में पढ़ा ही करते हो स्कुल में हाँ क्योंकि अभी ताप स्टार बन गए तो टीचर भी आपको डाटे नहीं होंगे अच्छा अच्छा मतलब आप बढ़ने में भी बहुत ही क्लेवर है कौन से बादाब कौन से सब्जेक्ट्स आदेगे अच्छे आधे मैं इंग्लेश करामर इतने होते हैं बोरिंग सबसे बोरिंग सब्जेक्ट कौन सा लगता है सबसे बोरिंग हिंदी हिंदी सबसे बोरिंग लगता है और हिंदी सब्जेक्ट की टीचर कैसी लगती है लेकिन हमें हिंदी होता ही नहीं है हिंदी होता नहीं है और हिंदी बोरिंग होता है खिली उडा रहे हो है ना, आप अगर इतना अच्छा हिंदी बोलते तो आपको हिंदी सिखना ची और बोरिंग नहीं भी लगना ची है सही ना मम्मी मम्मी और पापा सबसे जादा डर किस से लगते किस से भी नहीं कि दोनों आपसे डरते हैं प्ति भी अब दोनों आपसे डरते हैं नहीं अच्छा आपका आपका crush woran get करीन and night करी ना सानिया और रिया करी ना सनिया और रिया करीन extremes हर कुड करीन हुड ही इशह if वो में साथ बहुत खेलती है और मज़े करते है बैस प्रेंड है अब जहां पर भी जापते हो, छोटे छोटे बच्चे आपके आजु बाजु आजु आज़ाते होंगे है ना, फिर क्या करते है वो लोग? फोटो खीछते हैं फोटो खीछते हैं और और कुछ बोलते भी होंगे अपके साथ हाथ मिलागे है जते अटाग्राफ लते है अच्छा अच्छा सलोनि प्रेयर करते हो आप मॉर्निंग मैं स्कूल मैं करते हैं क्या प्रेयर क्या होती जरा आमको सुनाएंगे जरा जनह गन मन बोलते हैं जनह गन मन प्रेयर करते हैं और वंदे महतरम पोएम याद रहती है? याद रहती है? हाँ मुझे भी 96% है जी में इंटी सिक्स परसंटे जा रहती है एक अप्षी सी पोयम सुराएंगे ? एक ज़ी बता चाद बचल जाएगा, 96 आएथे कि नहीं आएथे। I love the rolling rolling of the sea, I love the hitting of the green snake, I love the rolling rolling of the sea, but the sounding of the best, the very very best is to your text, God loves me. Very good, ये बुझे लगता है कहीं गलती कर दिया आपके टीचर, 96 नहीं देने चाहिए आपको, आपको 100 आउट ओफंड़ देने चाहिए, है ना? Music के mark नहीं मिलते हैं, ओच्छा, लिखने के mark मिलते हैं, गाने के नहीं मिलते हैं, बिल्कुल सही बता है बटा आपने, आपको क्या लगता है, कि आपकी स्कूल में जो पढ़ाते हैं टीचर, है ना? उनकी गलती क्या होती है? कुछ तो गलती निकाली होंगी आपने, सब की गलतीया निकालता है, आपने कोई टीचर की भी गलती निकाली होगी बिटा काली निकाल फिर से बताया है? वह स्केल लेकर बस्कों मारती है आजो सी टीचर है है नाम क्यारे फिर आपने कंपलेन किया था? कंपलेन किय नहीं किया, आपको तो नहीं मारा होगा कभी नहीं जो बस्के चुण पनीश्मत्त उसमाते है कबी एक बार तो आपको पनिश्मेंट मिली होगी ? एक बार मैंठ ट्रोइंड बुक नहीं लई थी तो पनिश्मेंट मिली थी क्या पनिश्किया थापको ? हमद्आ करके एक हदे हमें आपको क्या लगता है कि बच्चों के लिए पढ़ाई होनी चीए कि नहीं पढ़ाई पढ़ाई निकाल देनी चीए क्या लगता है अपने अमीदा बच्चन का नाम सुना है आप मिलें उनसे मिलें क्या क्या हुआ था जब उनसे मिलें तो अमीदा बच्चन ने क्या बोला था मैंने उनके साथ एक गंटा नीवर की थी और वो इरो बने थे और मैं आधे गयू भइंचा फिर एक बने लोग क्या हुआ इंचा हाल हो तो क्झारत शाल को सन्नदर देखें फिर से वर तोल्ड Buenos या देये कुछ तो याद होगा कीसे करके दिखाए था ना ना कि आ टीवी तो देखते होंगे आ आप जब टीवी पर आ रही है तो आप तो टीवी पर देखते होंगे है ना नीउस देल आती है अच्छी लगती है पूर मतलब मोलकी कि आून जो लखती है। मतलब भूल ते कि आूरी निज में तोन वेड मोला चlais अज multip Bluetooth कि ए revolutionary यह करे नियूस में यह सब बता दे अच्य नहिं लगता ना । मिय अपका प्रोग्रम अपर निज धा रहा हैना तो सब को बता दो कि News Selam अच्छे-अच्छे News दिखाना चीज़ है क्या लगता है आपको अच्छे बच्चों के लिए जो टेलेवीजर में प्रोग्राम आता है हो अलग-अलग कार्टून के प्रोग्राम साथ है आपको क्या लगता है कि Saloney जो कर रही है कुछ नोन Maar कि जो बच्चे होते बडSu को एच पढ़ाय चालू रहती है अपको लगता है कि ये जो इतना सारा पढ़ात है उर चोटे बच्यों को समझ में नहीं आती है एसी जी चीज़ पढ़ने पढ़ती है उसमेए कुछ इजी अज्यू assessments का ने मेन यजिन इन Beta ग्छो को बहुत बढ़ा ही नहीं कराने चाहिए हैं और फिकले एक गंड़ा पढ़ना ठीक है नी दो गंड़ा दो गंड़ा ऑके बाल कैसे बनाने अच्छे लगते सानोनी को यह जो भी बना के दीए मुमीन आजो आपके भूला होगा किसे बलाना पसंद करती है बामी है करती हैं क looked जिक्कन और मटना चिकन में कौन सी चीज़ अच्छी लगती है मह accomplishments and सबस्क्राइब दाते में चोटे सेफिक बाद दुर समयते था ना नकरा वराम ना सलोनी साथ है घणी बैदी वातों कर शैक विरम्रहम मरमर के जिलीए एक पल दो अफ़में, चीन दो जीन दो सारी अम्रहम मेरे मर के जीलिये यह पल तो अफ़ा में जीने दो जब मुझे कोई मेरी बुक ने मिलती तो बहुत गुसत लेकेडी की काठी काठी पे खोड़ा गोड़े की दम पे जो मारा तोड़ा दम उठा के दम उठा के दम मैं मैं शेल वह मेलत की बहुत मामूली हूँ कोई छे नंबर वन नी साते कोई छे संसनी साते गुजरात न्यूज सत्यनी साते हिरामबाद फरिये कोई स्वागेच आपनू कारेकरम अती थी मासलूनी जी आपने बता कि खाने में चिकन और मटन तो बहुत अच्छा लगता और खास करके मसाला चिकन फैवरेट दोनों आतों से दे धड़ा धड़ है ना रोटी रोटी कितना खा लेते हैं एक दो तीन पाथ दस पंद्रा अब्रीस पचास अच्छा गाना भी गाते हैं राइट गाना कभी-कभी गाले तो कभी-कभी शौ में अगर स्क्रिप्ट में दिया तो अपका फेड़ेट गाना कौनसा है एक क्पल तो अफामें चीन दो शीन दो सारी इम्रहम मरमर के जीलिये एक पल तो अपफामे जीन दो जीन दो झाला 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 इसके साथ साथ में पढ़ाई के साथ साथ बागी classes भी करते होंगे आप कुछ सुनिंग के डांस के या तो swimming क्रते आप खास-कास निसके साथ बढ़ाई के साथ अंप को swimming का थी लगती है लेकिन मा क्लास को नहीं प्याते लेकिन स्विमंग जाते हो सही है ना सीखा था अब आती है अब आगई एक बात मुझे और पूछनी आपको कौन से कलर के कपड़े अच्छे पसंदे कलर कौन सा पसंदे आपको रेड ब्ल्यू ब्लैक पिंक और रेड पिंक और रेड ऑके गुस्टा कब आता है इसा दो निकाओ कब गुस्टाद है जब कभी पी फिर पी का बात है सबसे जदा गुस्टा का बात है जब मुझे कोई मेरी बुक नहीं मिलती तो बहर गुस्टाद है जब मुझे कोई मेरी बुक नहीं मिलती तो बहर गुस्टाद है बुक नहीं मिलती मतलब घर में कहीं रग गई यह मिलने पाती है तो तो गुस्टा कुछ जबाता थो क्या करती है ? कुछ की चिलाती है ? का हम दूए ? कीज़ है ? कक् Почему करती हो ? कुछ ही कार है ? TWLING भी तो कards अधाती हैädे भी और मही ज़िए ग्तरी व्रंशे है ? मूझे स्विबस इची लेगाती है बच्चों के लिए जीतने गाने हैं बच्चों के छोटे चोटे बच्चों के गाने आते हैं ना मालू है ना कौनसे कौनसे गाने हैं उसमें से सबसे पसंद बच्चों के गाने कौनसे पसंद है आपको जो छोटे बच्चे ज्यादा गाते है लकेडी की काथी काथी पे भूड़ा थोह जर्णा गाज हो अच्छा लगता है, मुह भी बहुँआइnew है लकेडी की काथी काथी पे घोड़ा रोडे की दम पे जो मारा तोड़ा दर्ड़ा दर्रड़ा दम उठाके दोड़ा आपके साथ पार्टनर भी होता है जब मारक्स जजज देते हैं तो उसमें कभी कम मारक मिलते है तो बुरा लगता है कि इतना अच्छा परफॉर्म किया फिर भी कम मिले इसा होता है बुरा नहीं लगता है तो थोड़ा असा लगता है फिर नेक्स ताइम सोच देगी चलो और परफॉर्मंस अच्छा करेंगे है ना अच्छा सालो नहीं चलो अभी तक ये लास्ट मेगा क्वेश्चन है अभी तक का आपने जितने भी परफॉर्मंस किये उसमें सबसे अच्छा परफॉर्मंस आपको कौन सा लगा आपको मजाया था कि यस ये मैंने बेस्ट किया था मुझे एक हमने छोटे मियां बड अच्छा परफॉर्मंस ना दीजिए सच्छी ने एक बार किया था मैंने सच्छीन दिंदल कर किया अईला एक हमने मुझेल का किया था वह फोरे नहीं रहते है और अनिमल्स को वह एक हमने किया था वह मैं मुझेल की बहुत मामूली हूँ ऐसा था अके ओके सालोनी तो ऐसे भी बड़ी तो हो चुकी है इतना बड़ा नाम हो चुका है हिंदूस्तान के कोने कोने में लोग सलोनी को जानते कोई सलोनी के नाम से बुलाता है कोई गंगुबाई के नाम से बुलाता है अभी सलोनी बड़ी होके क्या बनना चाहती है मुझे वेटर्नेरी डॉक्टर बनन अच्छा विशी ओल्द बेश अलोनी दर्शक विद्रों आती चर्चा नानी परंतु बाउज मोटी कईशे का नानी उमर वा खुब ज मुटा स्थाने पोचे ली शलोनी साथे फरी मनिशु नेक्स्ट अपीसोड वा एक नवा आती थी साथे त्या सुधी रजाप्शो नमस्कार थैंक यू अरी मच एंड विशी ओल्द बेस अनोनी थैंक यू